Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे CTET का एक सब्जेक्ट जो कि है एनवायरमेंटल स्टडीज़ एंड Pedagogy, और इसका हम आज एक टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है Family And Friends। तो ये टॉपिक इसी वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा और जो भी इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं वो हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। तो चलिए Family And Friends topic शुरू करते हैं जो कि एनवायरमेंटल स्टडीज़ एंड Pedagogy का है। तो सबसे पहले हम जानेंगे फैमिली क्या होती है। इन ह्यूमन कॉन्टेक्स्ट फैमिली क्या है हमारे लिए? फैमिली एक ग्रुप ऑफ पीपल है, लोगों का ग्रुप है जो कि एक दूसरे से ब्लड के द्वारा रिलेट होते हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड हैं या रिलेटेड हैं ब्लड के द्वारा, मतलब खून का रिश्ता है, एफिनिटी के द्वारा एक दूसरे के लिए हम मतलब साथ में रहते हैं, एक दूसरे का ध्यान रखते हैं, हम एक दूसरे के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। एंड को रेजिडेंस मीन्स एक ही जगह हम सब रहते हैं। In a family there exist a feeling of love. एक फैमिली में feeling of love, cooperation, attachment and care होती ही है। जो भी फैमिली के मेंबर्स होते हैं वो एक दूसरे से कोऑपरेटिव भी होते हैं, एक दूसरे से अटैच भी होते हैं और एक दूसरे की केयर भी करते हैं। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि फैमिली क्या है। फैमिली एक ग्रुप ऑफ पीपल है जो रिलेटेड होते हैं ब्लड एफिनिटी एंड को रेजिस्टेंस द्वारा। उसके बाद है कि फैमिली क्या है। फैमिली एक प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है फॉर सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन। बच्चों के सोशलाइजेशन के लिए कौन सी चीज़ प्राइमरी इंस्टीट्यूशन का रोल प्ले करती है, तो वो है हमारी फैमिली। तो मतलब ये जो आपके पास पैराग्राफ्स दिए हुए हैं इनमें से ही आपके कुछ ना कुछ क्वेश्चंस बन के सामने आते रहेंगे, तो उनका हमें ध्यान रखना है। And it plays a vital role in shaping the individual social life. और फैमिली क्या करती है? फैमिली एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है एक इंडिविजुअल की सोशल लाइफ को शेप देने के लिए या शेप करने के लिए। And it is a place, ये एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे सबसे पहले इंसान जो है learn to live collectively, collectively जीना सीखता है। तो फैमिली क्या है? फैमिली बेसिक यूनिट भी कहलाती है हमारी सोसाइटी की। तो फैमिली एक प्राइमरी इंस्टीट्यूशन भी है बच्चों के, चिल्ड्रन के सोशलाइजेशन के लिए, और ये इंडिविजुअल की सोशल लाइफ को शेप अप करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और साथ में ये ह्यूमन की जो सबसे पहले अपनी लाइफ को लाइफ को या लाइफ को कलेक्टिवली जीना सीखते हैं ह्यूमंस, वो अपने घर में सीखते हैं, अपनी फैमिली में सीखते हैं। और फैमिली हमारी सोसाइटी की क्या है, एक बेसिक यूनिट है।
आगे बढ़ते हैं टाइप्स ऑफ फैमिली। फैमिली कितने तरीके की होती हैं? तो बहुत सारे तरीके की फैमिलीज़ होती हैं। टोटल फाइव टाइप्स होते हैं फैमिली के। तो सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूक्लियर फैमिली की। न्यूक्लियर फैमिली क्या होती है? एक ऐसी फैमिली जहाँ पे मैरिड कपल रहते हैं, मतलब मम्मी पापा रहते हैं और साथ में उनके अनमैरिड बच्चे रहते हैं, लाइक मम्मी पापा एंड एक बच्चे या बच्चा हो गया या दो बच्चे हो गए, इसको हम न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं। एंड ये कई बार न्यूक्लियर फैमिली को हम कॉन्जुगल फैमिली भी कहते हैं। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आ जाता है कि न्यूक्लियर फैमिली का अदर नेम क्या है। तो न्यूक्लियर फैमिली का अदर नेम है कॉन्जुगल फैमिली। उसके बाद में दूसरी जो फैमिली का टाइप है वो है एक्सटेंडेड या जॉइंट फैमिली। एक्सटेंडेड या जॉइंट फैमिली से मतलब क्या है कि मतलब एक ऐसी फैमिली जहाँ पे मम्मी पापा भी रहते हैं, दादा दादी भी रहते हैं, बच्चे भी रहते हैं, चाचा चाची, ताया ताई सब लोग रहते हैं, उसको हम एक्सटेंडेड या जॉइंट फैमिली कहते हैं। तो यहाँ पे एक नाम जॉइंट फैमिली का क्या है, एक्सटेंडेड फैमिली भी है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। And earlier in India most of the families, पहले के टाइम पे क्या होता था, ज़्यादातर फैमिलीज़ हमारी सोसाइटी में एक्सटेंडेड या जॉइंट फैमिली ही होती थी, लेकिन आज का टाइम जो है थोड़ा नया कंसेप्ट आ गया है, मॉडर्नाइजेशन आ गया है, तो मॉडर्न टाइम में ज़्यादातर न्यूक्लियर फैमिलीज़ हो रही हैं, जॉइंट फैमिलीज़ अभी इतनी नहीं रही हैं। फिर थर्ड फैमिली का जो टाइप है वो है मैट्रीलोकल फैमिली। मैट्रीलोकल फैमिली क्या होती है? इट इज़ अ फैमिली, ये एक ऐसी फैमिली होती है जहाँ पे मदर, जो मदर होती है वो हेड होती है फैमिली की। एंड इस टाइप ऑफ फैमिली में जो कपल्स होते हैं वो like family couple live with और नियर, मतलब वो क्या रह कहाँ रहते हैं, वो जो फीमेल जो मदर होती है उनकी साइड रहते हैं, उनके घर में रहते हैं शादी के बाद में। पैट्री लोकल फैमिली एक अलग टाइप है, एक और टाइप है फैमिली का। पैट्री लोकल फैमिली में क्या होता है, यहाँ पे फादर हेड होते हैं फैमिली के, और इस टाइप ऑफ फैमिली में जो कपल होता है वो मेल फैमिली के साथ में रहता है आफ्टर मैरिज। उसके बाद कॉन्सेंजूनियस या कॉन्सेंजीनियस फैमिली होती है। ये क्या होती है, ये एक तरीके की ऐसी फैमिली होती है जो सेम ब्लड होता है। इट मीन्स एक ऐसी काइंड ऑफ फैमिली जहाँ पे इंडिविजुअल अपने एंसेस्टर्स के साथ ही रिलेटेड होते हैं। लाइक like, जो ताया के बेटे की शादी है वो बुआ के बेटी से हो जाती है, तो इस तरीके से उनका ब्लड रिलेशन होता है और उस तरीके की फैमिली होती है जहाँ पे सारे एक दूसरे से ही रिलेटेड होते हैं, उनका ब्लड सेम होता है। अब हम बात करेंगे कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऑफ फैमिली के बारे में। फैमिली के कुछ करेक्टरिस्टिक्स भी होते हैं, तो बेसिक फाइव करेक्टरिस्टिक्स होते हैं फैमिली के।
सबसे पहले तो हेरिडिटी रिलेशन, हर एक फैमिली मेम्बर में हेरिडिटी रिलेशन तो होता ही है जो हमें अपने पेरेंट्स से मिलते हैं, जेनेटिक ट्रेट्स, ठीक है। तो जो मेंबर होते हैं फैमिली के अंदर वो एक दूसरे से हेरिडिटी एंड ट्रेट्स के द्वारा रिलेटेड होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, जो कि ट्रांसफ़र होते हैं, होते रहते हैं from one generation to another generation. उसके बाद नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक आता है इकोनॉमिक फंक्शन। फैमिली एक दूसरे को, फैमिली के अंदर जितने भी मेंबर्स रहते हैं वो एक दूसरे को इकोनॉमिक सपोर्ट भी प्रोवाइड कराते हैं। जो मेंबर्स होते हैं फैमिली के वो कमाते हैं और इकोनॉमिक एक्टिविटी में एंगेज भी रहते हैं ताकि उनका घर जो है वो चलता रहे, उनको कोई प्रॉब्लम ना हो, वो एक दूसरे को सपोर्ट भी करते हैं। तो हम हेरिडिटी फैक्टर के थ्रू भी रिलेटेड हैं, इकोनॉमिक फंक्शन भी हमारा फैमिली में प्ले होता ही है, फिर एसेंशियलिटी ऑफ मैरिज भी होती है, ये भी एक करेक्टरिस्टिक है फैमिली का, मतलब रिप्रोड्यूस करना, ये बहुत एसेंशियल फंक्शन होता है ह्यूमन का या किसी भी लिविंग बीइंग का। जो मैरिज होती है वो हेल्प करती है अपनी फैमिली को बढ़ाने में and lineage forward generation to generation after generation और जनरेशन आफ्टर जनरेशन बढ़ते रहते हैं एंड ये रिलेटेड होते हैं। फिर नेक्स्ट जो करेक्टरिस्टिक है फैमिली का वो है सोशल सिक्योरिटी। तो जो फैमिली है वो अपने मेंबर्स को, एक दूसरे को वो सोशल सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कराते हैं एंड ये बेसिक यूनिट है हमारी सोशल सिक्योरिटी की। तो फाइव करेक्टरिस्टिक्स हैं। उससे पहले हमने फाइव टाइप्स ऑफ फैमिली भी पढ़ी थी। तो फैमिली के टाइप्स फिर से देख लेते हैं। फैमिली के टाइप्स थे न्यूक्लियर, जिसको कॉन्जुगल फैमिली भी कहते हैं, एक्सटेंडेड फैमिली या जॉइंट फैमिली दूसरा टाइप था, तीसरा था मैट्रीलोकल, फिर पैट्रीलोकल एंड कॉन्सेंजेनियस फैमिली। उसके बाद हमने करेक्टरिस्टिक्स की बात की कि फैमिली के कितने करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो करेक्टरिस्टिक्स टोटल फोर हैं। पहला है हेरिडिटी रिलेशन, हम हेरिडिटी के थ्रू रिलेटेड होते हैं, इकोनॉमिक फंक्शन भी हमारी फैमिली में प्लेड होता है, एसेंशियलिटी ऑफ मैरिज भी होती है, रिप्रोडक्शन भी होता है और हमारी फैमिली आगे बढ़ती रहती है। एंड लास्ट जो है वो है सोशल सिक्योरिटी भी हमारी फैमिली के अंदर मेंबर्स एक दूसरे को प्रोवाइड करवाते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास फंक्शंस हैं फैमिली के और ये कुछ थिंकर्स हैं जिन्होंने अपने अकॉर्डिंग फंक्शंस बताए हुए हैं फैमिली के। तो मैक्लुअर के अकॉर्डिंग भी फंक्शंस हैं फैमिली के, साथ में ऑगबर्न एंड निमकॉफ के अकॉर्डिंग भी फंक्शंस हैं एंड हैंडबर्ग हनबर्ग के अकॉर्डिंग भी फंक्शंस बताए हुए हैं। तो चलिए जानते हैं कि कितने फंक्शंस किसने बताए हैं। तो मैक्लुअर ने दो फैमिली के फॉर्म्स बताए हैं या फंक्शंस बताए हैं, फंक्शंस ऑफ फैमिली दो फॉर्म्स में बताए हैं। उन्होंने कहा है कि फैमिली के एक तो असेंशियल फंक्शंस होते हैं और एक नॉन असेंशियल फंक्शंस होते हैं। तो essential and non essential functions family के किसने बताए हैं? मैक्लुअर ने बताए हैं। जो भी इकोनॉमिक फंक्शन होता है या रिप्रोडक्टिव फंक्शन होता है या फिर हमारा एजुकेशनल फंक्शन होता है, ओहो या सो हमारा जो इकोनॉमिक फंक्शन है, रिप्रोडक्टिव फंक्शन है, एजुकेशनल फंक्शन है, सेक्सुअल फंक्शन है, ये सारे के सारे असेंशियल फंक्शंस के अंडर आते हैं। वाइल जो रिक्रिएशनल फंक्शन है वो नॉन असेंशियल के अंडर आता है। उसके बाद ऑगबर्न एंड एमकॉफ ने भी करेक्टराइज किया है फैमिली के फंक्शन को। उन्होंने कोई दो फॉर्म्स नहीं बताई हैं, उन्होंने सीधा कहा है कि family affectional affectional, economic, protective, religious, educational and recreational domains होते हैं फैमिली के। मतलब ये फैमिली के कुछ उन्होंने फंक्शंस बताए हैं। उसके बाद हर्नबर्ग ने डिवाइड किया है जो फंक्शंस होते हैं फैमिली के उनको फोर पार्ट्स में। Primary group satisfaction, cooperation, division of labour, care, training of children, regular regulation of sexual behaviour and reproduction. तो हमें ये याद रखने हैं कि मैकलवर ने तो दो फॉर्म्स बताई हैं फंक्शन की, essential and non essential. Essential के अंडर क्या आता है और नॉन असेंशियल के अंडर क्या आता है ये भी हमें ध्यान में रखना है। और ऑगबर्न एंड एमकॉफ ने नॉर्मली करेक्टराइज किए हैं फंक्शंस को like affectional, economic, protective, religious, educational and recreational domain. Hernberg ने डिवाइड किए हैं जो फंक्शन है फैमिली के उनको फोर पार्ट्स में। प्राइमरी ग्रुप सेटिस्फैक्शन है, कॉपरेशन है, डिवीजन ऑफ लेबर, केयर है, training of children, regulation of sexual behaviour and reproduction है। तो इस तरीके से हमें याद रखने पड़ेंगे। उसके बाद हम कंट्रीब्यूशन जानते हैं कि एक फैमिली का क्या कंट्रीब्यूशन होता है डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड में, मतलब एक बच्चे के डेवलपमेंट में एक फैमिली कितना कंट्रीब्यूट करती है। नेचुरल डेवलपमेंट जो होता है बच्चे का, चाइल्ड का, वो इफेक्टेड होता है, बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है उसके सराउंडिंग के द्वारा जिसके अंदर वो रहता है, क्योंकि वही एक बच्चे की नींव होती है एंड उसी से ही उसका बिहेवियर मॉडिफाई होता है एंड उसका जो माइंड है, थिंकिंग है, उसका डेवलपमेंट भी उसके सराउंडिंग से ही टेक प्लेस करता है। ये ड्यूटी होती है, it is the it is a duty of family कि वो बेसिक नीड्स जो होती हैं बच्चे की उसके ध्यान रखें, उनको फुलफ़िल करें एंड बच्चे की डाइट का भी ध्यान रखें, क्योंकि अगर बच्चे को प्रॉपर डाइट नहीं मिलती है तो माल न्यूट्रिशन, माल जो रिटार्डेड बच्चे होते हैं वो प्रॉब्लम उनको हो जाती है। एंड हाइजीन का भी एक फैमिली को ध्यान रखना होता है, फिज़िकल एक्टिविटी का भी एक बच्चे के फैमिली को ध्यान रखना होता है, एज दीज फैक्टर्स हेल्प करते हैं ये फैक्टर्स बच्चे के फिजिकल डेवलपमेंट में। सो हेरिडिटी ट्रेट्स जो होते हैं पेरेंट्स के एंड जो एजुकेशन है पेरेंट्स की, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है बच्चे के मेंटल डेवलपमेंट में। फिर जो एनवायरनमेंट, जो वातावरण होता है घर का और आसपास के सराउंडिंग्स का, वो भी बच्चे के मेंटल डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। जो चाइल्ड है वो अपने अर्ली एजुकेशन एंड ट्रेनिंग को कहाँ लेता है? सबसे पहले अपनी फैमिली से लेता है, within the family. So family एक एसेंशियल व्हीकल है ट्रांसमिशन का, नॉलेज के, वैल्यूज़ के एंड एटीट्यूड्स एंड प्रैक्टिसेस के बच्चों में, from parents and from their surroundings. अब हम बात करेंगे फ्रेंड के बारे में। तो फ्रेंड के लिए भी डेफिनेशंस दी हुई हैं, तो वो भी हमें देखनी पड़ेंगी। तो एक फ्रेंड क्या होता है? ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अकॉर्डिंग एक पर्सन जिसके साथ में हमारा एक म्यूचुअल अफेक्शन का बॉन्ड होता है, typically one exclusive of sexual भी हो सकता है या फैमिली रिलेशन भी हो सकता है, वो फ्रेंडशिप कहलाती है अकॉर्डिंग टू ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी। उसके बाद है कि as we go through life, जैसे जैसे हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हैं, वी हैव द अपॉर्चुनिटी, हमें अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहती हैं अलग अलग लोगों से मिलने की, लेकिन सब लोग हमारे फ्रेंड्स नहीं बनते हैं, कुछ ही हमारे फ्रेंड्स बनते हैं एंड वो भी कुछ करेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे। उसके बाद है कि ट्रू फ्रेंड्स जो होते हैं वो जॉय, अपना मतलब अपनी खुशी, अपना गम शेयर करते हैं, सॉरो शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ में, and within in difficult circumstances में भी वो एक दूसरे के साथ खड़े रहते हैं एंड ट्राई करते हैं प्रोटेक्ट करने की सारी सिचुएशन में अपने फ्रेंड्स को। तो फ्रेंड्स जो होते हैं उनका एक म्यूचुअल, उनके बीच में एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट होती है एक दूसरे के लिए एंड जो रिलेशन होता है बिटवीन द फ्रेंड्स उसको हम फ्रेंडशिप कहते हैं। फ्रेंडशिप अकेला ही एक ऐसा रिलेशन है वर्ल्ड में जहाँ पे हम अपने पार्टनर, फ्रेंड या कंपेनियन को अपने इंटरेस्ट के बेसिस पे सिलेक्ट कर सकते हैं। हर एक फ्री होता है अपने फ्रेंड्स को सिलेक्ट करने के लिए अपनी चॉइस के according and no one can, कोई भी फोर्सफुली किसी का फ्रेंड नहीं बनता है। एंड फ्रेंड जो होते हैं ली बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट इम्पैक्ट, एक बहुत ही गहरी छाप छोड़ते हैं बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट जो होता है बच्चे का उस पर, और ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ जो चाइल्ड है उसके लिए, उसके ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए फ्रेंडशिप भी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। फ्रूटफुल जो सोशल रिलेशनशिप है in childhood and adolescent time, वो हेल्प करता है एक बच्चे को बेटर अपनी पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए फ्रॉम लेटर साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स। अब बात करेंगे हम कि एरिस्टोटल के अकॉर्डिंग जो फ्रेंडशिप होती है वो कितने तरीके की होती है। अब ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अकॉर्डिंग तो हमने देख ली। अब एरिस्टोटल ने फ्रेंडशिप को तीन टाइप्स में बांटा है। सबसे पहले हमारे पास पहली होती है फ्रेंडशिप ऑफ यूटिलिटी। इसमें क्या होता है, इसमें इस तरीके की फ्रेंडशिप होती है कि दो लोग अपने इंटरेस्ट, अपने ही मतलब किसी मतलब के लिए एक दूसरे से फ्रेंड्स बनते हैं। फिर उन्होंने बताया है कि एक फ्रेंडशिप होती है प्लेजर की। इसमें क्या होता है, पीपल कॉमन इंटरेस्ट या प्लेजर शेयर करने के लिए एक दूसरे से एक मतलब they share the moment of pleasure with each other, वो एक दूसरे के दोस्त बनते हैं।
अपना इंटरेस्ट और अपने प्लेजर को शेयर करने के लिए। फिर इन्होंने बताया है कि एक फ्रेंडशिप ऑफ द गुड होती है, उसमें क्या होता है, in this kind of friendship जो दो फ्रेंड्स होते हैं वो एक दूसरे के लिए म्यूचुअल रिस्पेक्ट रखते हैं और इस काइंड ऑफ फ्रेंडशिप जो होती है नॉट because of ये फ्रेंडशिप किसी म्यूचुअल इंटरेस्ट या प्लेजर की वजह से नहीं होती, यहाँ पे म्यूचुअल रिस्पेक्ट की वजह से फ्रेंडशिप होती है। तो जो एरिस्टोटल हैं उन्होंने तीन टाइप्स बताए हैं, friendship of utility, friendship of pleasure and friendship of good. So अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे रिलेटिव्स एंड रिलेशनशिप्स के बारे में। सो, जो रिलेटिव्स होते हैं वो वो इंडिविजुअल्स होते हैं हमारी सोसाइटी में, हमारी फैमिली में, जो हमारे से कहीं ना कहीं कनेक्टेड होते हैं ब्लड रिलेशन के द्वारा या फिर जो हमारा मैरिज होती है या फीलिंग होती है या इमोशंस के द्वारा कनेक्टेड होते हैं। रिलेटिव एंड जो रिलेशनशिप है वो डज इन्फ्लुएंस करती है बच्चे के ग्रोथ को और डेवलपमेंट को। सो चाइल्ड डेवलप करता है इनिशियल कम्युनिकेशन स्किल्स को, इंटरपर्सनल रिलेशन को, इंटरैक्ट करके अपने रिलेटिव्स के साथ में या उनको ऑब्जर्व करके। Child develops attitude towards life qualities, जैसे कि बच्चा जो है अपना जो एटीट्यूड होता है लाइफ के प्रति वो डेवलप करता है अपने रिलेटिव्स के कनेक्ट से कनेक्टेड होकर के एंड अपनी फैमिली के अंदर वो डेवलप करता है क्वालिटीज़ जैसे कि sympathy, empathy, compassion, sensitiveness, awareness towards उसको अपने कल्चर, रिलीजन, एक्टिविटीज़, ट्रेडिशन जो होता है फैमिली के बारे में, जो फैमिली का ट्रेडिशन होता है उस सब के बारे में उसको अपने रिलेटिव्स एंड फैमिली के द्वारा ही पता चलता है एंड सोसाइटी के द्वारा भी पता चलता है जिसके अंदर वो रहता है, ऑब्जर्व करके अपने फैमिली एंड अपने रिलेटिव्स को। अब हम बढ़ते हैं वर्क एंड प्ले पे। तो ये भी एक टॉपिक है हमारा, इस टॉपिक के अंदर ये सब टॉपिक है। फेमस एजुकेशनिस्ट मारिया मॉन्टेसरी ने कहा है कि प्ले जो होता है वो वर्क होता है चाइल्ड का। तो play is the work of the child, ये किसने कहा है? ये मारिया मॉन्टेसरी ने कहा है। प्ले एक्टिविटीज़ असेंशियल होती हैं बच्चे के हेल्दी डेवलपमेंट के लिए और एडोलेसेंट के भी हेल्दी डेवलपमेंट के लिए। जो एक्टिविटीज़ जिनके द्वारा बच्चा जो है स्टिमुलेट करता है या इन्फ्लुएंस करता है पैटर्न ऑफ कनेक्शंस को made between the nerve cells के बीच में, वो uh, जो है टेक प्लेस करती हैं एंड एक्टिविटीज़ इन्फ्लुएंस करती हैं जो डेवलपमेंट है fine and gross motor skills का। जैसे कि वर्क एंड प्ले से बच्चा अपना लैंग्वेज डेवलपमेंट सीखता है, सोशलाइजेशन सीखता है, पर्सनल अवेयरनेस उससे होती है, इमोशनल वेलबींग, क्रिएटिविटी उसमें आती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रॉब्लम को सॉल्व करना सीखता है, लर्निंग एबिलिटी उसकी बढ़ती है। सो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है प्ले का can have it is to help, मतलब खेलने का या वर्क करने का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है वो ये है कि बच्चे को मदद करना ताकि वो एक्टिव हो सके, अपनी चॉइसेस खुद कर सके एंड एक्शंस टू, uh, मतलब हर एक चीज़ में वो मास्टरी हासिल कर सके। प्ले लिंक करते हैं जैसे कि sensory, motor, cognitive and social emotional experiences को एंड प्रोवाइड कराती है एक ideal setting from brain development also. अब हम बात करते हैं कि इम्पोर्टेंस क्या होती है प्ले की एजुकेशन एंड हेल्थ में। वर्क एंड प्ले एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट फॉर्म करते हैं ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड के लिए। दैट इज़ वाई इसीलिए जो प्ले है हैज़ बीन गिवन, उसको एक इंपॉर्टेंट प्लेस दी गई है हमारे स्कूल्स करिकुलम में। इसीलिए बच्चों के लिए एक पीरियड ज़रूर प्ले के लिए होता है, खेलने के लिए होता है। थ्रू गेम्स और प्ले ये ईजी हो जाता है बच्चों को टीच करना एंड कंसेप्ट उन्हें समझाना by the way of play remains, क्योंकि जब बच्चा खेल करके या कर करके सीखता है तो बच्चे की मेमोरी में वो बहुत आ, मतलब अच्छे तरीके से रहता है, लंबे समय के लिए रहता है, for very long time as they grasp it easily by observing it practically. Through constructive activity and game जो चाइल्ड है वो ट्राई करता है कुछ नया सीखने की, और ये जो प्लेज हैं, गेम्स हैं, ये बच्चे को मदद करते हैं इमेजिनेशन पावर को डेवलप करने में, थिंकिंग uh, स्किल को डेवलप करने में, क्रिएटिव स्किल्स को एनहांस करने में, कोऑपरेशन को डेवलप करने में, बिल्डअप करने में among childrens and team work को भी डेवलप करने में मदद करते हैं। एंड गेम्स, स्पोर्ट्स एंड जो दूसरे फिजिकल एक्टिविटीज़ होते हैं वो बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप करने में मदद करते हैं, बच्चे की बॉडी को अनेबल करने में मदद करते हैं कि वो डिजीज़ेस के अगेंस्ट फाइट कर सके और इन्फेक्शंस बच्चे को जल्दी से ना हो। गेम्स एंड प्लेज एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चे के मेंटल डेवलपमेंट के लिए, और ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये बच्चे का स्ट्रेस भी रिड्यूस कर देती हैं, कम कर देती हैं एंड अनेबल करती हैं बच्चे की बॉडी को कॉप अप करने के लिए उसके स्ट्रेस के साथ में। फिजिकल एंड मोटर डेवलपमेंट जो है थ्रू प्ले इन्वॉल्व करती है height, weight, general appearance, tone of the body and coordination of large and finer muscles को। कोग्निटिव डेवलपमेंट इंक्लूड करता है बच्चे का जो दिमाग का डेवलपमेंट है उसमें बच्चे में क्या क्या नई चीज़ें फॉर्म होती हैं, जैसे मोटर डेवलपमेंट में तो ये सारी चीज़ें हो गई। कोग्निटिव डेवलपमेंट में बच्चा सेल्फ कंसेप्ट बनाना सीखता है, फॉर्म करता है concept of size, shape and colours, different types of blocks, beads, toys, clay, sand, puzzles and दूसरे जो नेचुरल मटेरियल्स होते हैं उनको uh, बनाना सीखता है। अनेबल चिल्ड्रन टू लर्न, मतलब वो ये चीज़ सीखता है कि डिफरेंट शेप्स में, साइजेस में, कलर, टेक्सचर एंड वॉल्यूम में क्या डिफरेंस होता है। एंड सोशियो इमोशनल डेवलपमेंट जो है बच्चे का वो इंक्लूड करता है। प्ले एंड वर्क से बच्चे का सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी टेक प्लेस करता है, जो बच्चे के अंदर रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करने में मदद करता है, बच्चे के बिहेवियरल कंट्रोल्स को डेवलप करने में मदद करता है, सोशल स्किल्स को डेवलप करने में मदद करता है, जो कि उसके फैमिली, स्कूल एंड कम्युनिटी द्वारा एक्सेप्टेबल होते हैं।
सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एंड बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिएगा। और अभी ये CTET की क्लासेस हम कंटिन्यू करेंगे।